अगर आप खुद के लिए इस वत इंटर्शिप डूंड रहे हो पार्ट टाइम फुल टाइम जॉब करना चाहते हो या फुल टाइम हाइरिंग के लिए अगर आप अपलाई करना चाहते हो तो रिसेंटली नोटिफिकेशन आ चुकी है बहुत बड़ी अपॉर्शिटी है चाहते हो या खुद के लिए अभी मतलब अर्णिंग करना चाहते हो तो यह अपॉर्शिटी आप लेंग ले बहुत ही जादा बेनिफिशल है यहां पे अप्लाई के प्रोसेस में बतानी वाली हो सारे स्टेब बैस्टेब बतानी वाली हो तो वीडियो के एंड तक बने रह कोते हो आर्ट, कॉर्म, साइंस, बिजनेस, फाइनस, किसी भी फिल्ट से अगर आप बिलॉंग करते हो तो यह चाहते हो में वीडियो बनाओ इस पर कि अगर पार्ट ताइम, फुल ताम, फुल ताम के लिए अहरिं के लिए चाहते हो यह इंटरेंशिप पर अप्लाई करना वीडियो के डिस्रीप्चिप्चिन में एने ओफिशल वैक्साट का लिंक दिया वाया जाके चेक करों आपे क्लिक करने के बाद आप इस ओफिशल वैपसाट पे आने वाले हो जो आप लिन्क है यहाँ पर जो हैरिंग चल रही है Amazon की तरफ से वो software development engineering की तरफ से hiring चल रही है सीधे चलते है इस qualification देख लेते है जो qualification required है यह पर नीचे स्कॉल करने के बद आपको दिखने लग जाएगा basic qualification जो required है Amazon required करा है आप लोग लिए अगर आपका bachelor degree है या master degree आप कर रहे हो in computer science या computer engineering में तो आप apply कर सकते हो अगर आप इस फिल्ड में नहीं हो या उसके related फिल्ड में हो तो आप apply कर सकते है ऐसा कुछ नहीं है अगर आपको basic knowledge है syntax के related मतलब जो languages है Java, C, C++, Python के related अगर आपको basic syntax के knowledge है तो आप apply कर दो अगर आपने यह कोर्स नहीं कर रहा है अगर आपको यह कोर्स करना है C, C++, Python का तो वीड़ो के description में आपको link मिल जाएगा वहाँ जाकर चेक करो आप apply कर सकते हो साथी साथ साथ certification भी free में गेन कर सकते हो यहाँ पर साथी साथ यहाँ जो required जो knowledge है computer science fundamentals के अगर आपको fundamentals मालूम है थोड़े बाद basic knowledge है computer science के related जैसे कि object oriented programming जैसे algorithm के अगर आपको basic knowledge है तो आप अपलाई कर सकते हो आपे distributed system and multi-threader system जो operating system के concept है अगर आपको थोड़े बहुत मालूम है तो आप अपलाई कर दो and यहाँ पे algorithm के अच्छी knowledge है तो आप अपलाई कर दो उसके बाद जान लेते कैसे अपलाई करना है उपस कोल करने के बद आपको यहाँ पर अपलाई नाओ का button दिख रहा है आपको simply अपलाई करने के बाद आपको यहाँ आपको प्रuma करने के पाद आपको लॉगिंट इट्ल सूचे जाएंगे आपको लोगिं कर देना है email address जलना है farmers number जालना है इछापे दोनों same डालो जो है आपका address जालने के वाद आपको city, pin code, country और state select करके save and next आपको कर जेना है थाज आप save and next करोगे जहापे अपको general question कुछ पूचे जाएंगी अगर आप री विलिम्ट डू री लोकेट, अगर आप री लोकेट हो सकते हो तो यस कर दो नहीं तो नो कर दो, अगर आप कोंसी लोकेशन में वक करना चाहोगे यहाँ पे आपको शिटी सिलेक्ट करने लिए, उसके बाद हाओड यू, हमतलब कहां से आपने यह जौब के वा कर सकते हो ने तो आपको कौन कोन से लैंग्विज टेक्निकल नॉलेज है आपको यहां पे मेंचिन कर देना है उसके बाद वर्क एलिजिबिटी की बात कर लेते हैं यहां से जो बेसिक से कोशन्स आपको पूचे जाएंगे याप कोशन्स के आंसर देख लो अगर आप यही आ आपको सेवन ina कर देंगे बाद एक्नॉलेजमें जीज है यहां पे चेक्बोक्स पर क्लिक करके से बनेक्स आपको कर देना है उसके बाद यहां पर एंप्लोईमेंट की यहां पर आपका जेंटर पूचे बूच जाएंगा यहां पर सेवन नेक्स करके यहाँ पर फाइनली ये कोशन पूच जाएंगी आप ये कोशन के आंसर देख लो उसके बाद सेवन नेक्स करने के बाद आपका यहाँ इस जॉप्त ले अपलाई कर शुकी हो अब बात कर लेते हैं विप्रो की जो विप्रो को ऑफिशल वेबसेट का लिंक कर देना है एंड उससे पहले पहले आपके फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर करना ताकि वह भी अपलाई का सके इस जॉप रोल के लिए उसके बाद जो जॉप अपनिंग निकली हुई है यह पर जॉप फंक्शन है मतलब जो पोजिशन के लिए हायर हो रहे है आप इन इंक्रीज होने वाला है साथ ही साथ अगर आम वीडियो की डिस्क्रेशन की बात करें यहां पर एजुकेशन की अगरम बात करें यहां पर आपका टेंथ पास आउट होना चाहिए अगर आपने डिपलोमा किया है तब भी आप अपलाई कर सकते हो अगर आपका जो अगर आप किसी भी कॉलेज की क्या मतलब पास आउट सुडेंट तो आप अपलाई कर सकते हो यहां पर एज साथ यह और आप पासिंग यहां पर देख सकते हो 2022 पास आउट की बैच होनी चाहिए उसके बाद आप कौलिफिकेशन की बात करें अगर आप बीसीय कर रहे हो बी नीचे स्कूल करने के बाद जो स्टाइफंट की डीटल से जैसे मैंने बोला की पिराडिक एयर के लिए मतलब यहार साल मतलब आपका इंक्रीज होनी वाला है आपकी इंक्रीज होनी वाली है अब बात कर लेते कैसे अपलाई कर रहा है अपलाई करने के लिए आपको सिंपल प्रवाइन अपलाई का बटन दिख रहा है वहाँ आपको सिंप्ली क्लिक कर देना है जैसे बटन पर क्लिक करने के बाद आपको ऐसा कुछ दिखने लग जाएगा आपका जो बेसिक डीटल परसनल डीटल आपको पूचे जाएंगी जैसे की फॉस्स नेम लास्नेम आपको डा पर कॉंटाइक डीटल जैसे आपको एड्रस वगर आपको पूचा जाएगा आपका जो परसनल डीटल से वापे डाल के आपको सेवान नेक्स कर दिना है उसके बाद जो करन एंड मोस् रिसेंट एजुकेशन मतलब आप कॉंप्टर सांश कर रहो हो बैचलर डिगरी कर रहो करन जो एजुकेशन आइटी कर रहे हो जो भी आप कर रहे हो जो आपका करन एजुकेशन है जो आप कर रहे हो वह आपको डालना एजुकेशन आपके डाल के सिंप्ली सेवार नेक्स कर देना है जैसे आप सेवार नेक्स करने के बाद है आपे जो आपका प्रीवेस एजुक किया है पहले से अगर आपको work experience है नहीं भी है तो आपको डाल देना है internship अगर आपने किया है तो अल्रेड़ी आप अपलाई कर दो अगर आपको कुण से भी फिल्ड में अगर आपको किया है तो नहीं कर दोगे आपको डाल चाहे है किया है उसके बाद आपको रेजूमे अपलोड करके वहापे चाके चेक कर लो, वहापे क्लिक करने के बाद आप इस ओफिशल वेशाट पर आने वाले हो, जो ऑफ काप पस हाइरिं चल रही है, कोगनिजन की तरफ से वो 2019, 2020, 2021 के अगर आप ग्राइज आप अप्लाइ कर सकते हो यहापे, जो जो जॉब फंक्शन होने वाली है, मत कि वो भी अप्लाइ कर सकते हैं, जो मिलनी में सालरी हो सकती है, यहापे देख सकते हैं, पर आनम मतलब यहली जो आपका सालरी होने वाला है, वो इत्ता होने वाला है, आपको जो अब बात कर लेते हैं, जो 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 जॉब डिस्क्रिप्शन की है, यहापे आपको टीम में व LGBT की बात कर ले थे अगर आप 2019 के पास आउट हो या 2021 के पास आउट हो बीवीटेग, M.E.M.TEC किसी भी ब्रांज से आप कर रहे हो आप अप अपलाई कर सकते हो यह पे अगर आप सौफ़ेर इंजिनरिंग भी हो तो आप अपलाई कर सकते हो और जो मिनिमम आपकी जो परसंटे इसके बाद अगर आपका इयर कए तो मीमम टूए मिनिममम कट हो सकता है उससे जाए तो आप लाएं कर सकते हो उसके बाद नीचे स्कूल करने कि बदा अपका जो रेजुम है वह दो पेज मैग्जिमम होना चाहिए उसके बाद शारे आपको मार्क्षिट अपर आटाज करन यहाँ पे apply कर दो, apply करने के आपको यहाँ पे simply apply का button दिख रहा है, आपको apply कर देना है, जैसे आप apply नाओ के button पे click करने के बाद मैंने जो आपी विप्रो का process बताया था, same process इसके लिए भी है, cognizant के लिए, वैसे आपको form fill up करना है, वैसे ही form आपको आएगा, वैसे आपको form fill up करना है, and guys, अगर आपको कोई भी course with certification करना है, तो नीचे comment box में मुझे जरूर बताना, या तो Instagram पे सीधा DM करो, हम जल्दी से जल्दी reply देंगे वहाँ पे, and किसी भी field में अगर आप internship करना चाहते है, तो वहाँ पे मुझे DM करना, हम जल्दी से जल्दी reply देंगे, बाकि आपने अभी थक, जो international certification अगर आप गेन करना चाहते है, तो यहाँ पे video है, आप जाके चेक करो, video के description में आपको link मिल जाएगा, बाकि आपको, अगर लिंक डिंग के तरफ से, अगर आपको free course with certification करना है, बहुत सारी courses है, किसे भी field related, अगर आपको course चाहिए, तो यहाँ पे झाल